Hello cherry kids, कैसे हो आप लोग? मिस कर रहे थे मुझको? मैं भी मिस कर रही थी आप लोगों को। मुझे लगा मेरे cherry kids के लिए मैं एक अच्छी सी इंटरेस्टिंग story ढूंढूं, तो उसमें ही टाइम लग गया ना, लेकिन मैं बहुत इंटरेस्टिंग story लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपना स्टोरी टाइम। तो आज की story मैं सुनाऊंगी एक शेर के बारे में। आलसी शेर, बुद्धू शेर, अपने आप को चालाक समझने वाला शेर, और उसका नाम था शेर खान। हम्म तो पता है, एक जंगल में शेर खान नाम का एक शेर रहता था। वो पहले तो उसको बड़ा मज़ा आता था, अपना शिकार ढूंढता था, पेट भर के खाता था, भाग भाग के दौड़ के अपने शिकारों पर हा हू करके खा जाता था। पर पता है क्या हुआ आपको, एक बार शेर को लगा कि मैं क्यों इतनी भागा दौड़ी करता हूँ, ऐसा नहीं हो सकता कि मैं अपने डेन में, मतलब उसका जो केव था ना डेन, मैं अपने डेन में बैठूं और वहीं मुझे खाना मिल जाए। हम भी कभी सोचते हैं ना कि हमारे रूम में ही हमें खाना मिल जाए, हमें डाइनिंग टेबल तक ना जाना पड़े और मम्मा ऐसे ही हमें सर्व कर दे। पर वो तो गलत है, हमें अपने आप उठकर खाना लेना चाहिए ना। तो लेकिन शेर खान तो ये भूल गया था। उसने सोचा कि चलो अब मैं एक आइडिया लगाता हूँ, ऐसा करता हूँ, मैं जंगल में ये खबर फैला देता हूँ कि मेरी तबीयत ख़राब हो गई है और मैं बहुत बीमार हूँ, तो सब लोग मुझे देखने आएंगे और मैं खा जाऊँगा। तो उसने ये एक चिड़िया को बोला और उसने पूरे जंगल में ये खबर फैलवा दी कि अपना शेर खान तो बीमार हो गया है, चलो चलो सब लोग देखने चलते हैं उसको। तो सब लोगों ने सोचा कि एक साथ नहीं जाते, एक एक करके चले जाएंगे, जैसे जैसे जिस जिसको समय मिलेगा वो अपने हिसाब से जाता जाएगा और शेर खान को खबर लेकर आएगा कि वो कैसा है, उसको किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं। अब क्या हुआ, लेकिन शेर खान के दिमाग में तो कुछ और खिचड़ी पक रही थी।
लेकिन सारे जितने भी एनिमल्स उसको हालचाल पूछने आते थे ना, वो वन वन करके आते थे। जैसे कि कभी कोई घोड़ा आ गया, कभी कोई गधा आ गया, कभी चिड़िया आ गई, तो कभी एक एलिफेंट आ गया। तो उसके लिए तो बहुत आसान हो गया था शेर खान को अपना शिकार करना। वो अंदर बुलाता था हाँ हाँ मैं बीमार हूँ, अंदर आ जाओ एलिफेंट। एलिफेंट अंदर चला जाता था। फिर अंदर जैसे ही जाता था और शेर खान अपने खूनी पंजों से शिकार कर लेता था और वहीं मारकर खा जाता था। अब उसने एक बार एलिफेंट को मारा, एक बार गधे को मारा और इस तरह अपना शिकार वो करता चला गया और उसका पेट भी भरता गया खूब। एक दिन एक fox जो था ना, उसको लगा कि बहुत दिनों से मैंने शेर खान की तबीयत का सोचा था, मैं गया नहीं, क्यों ना मैं उससे जाके आज मिलकर आऊं। लेकिन जैसे ही वो उसके डेन के पास गया, उसने कुछ देखा। और आपको पता है fox तो बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, बहुत चालाक भी होते हैं। उन्होंने देखा fox ने कि सारे पंजे जो एनिमल्स के थे वो अंदर जाते हुए तो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन कोई भी बाहर आते हुए नहीं लग रहा। और ये देखते ही fox को सारी चालाकी शेर खान की समझ आ गई। उसने शेर खान को कहा, अरे ओ शेर खान कैसे हो? दूर से ही पूछा। शेर खान बोला, अंदर आ जाओ, मैं ठीक नहीं हूँ। fox कहते, मैं अंदर नहीं आऊंगा, मैंने क्योंकि देख लिया है सारे पंजे अंदर जाते हैं एनिमल्स के, लेकिन कोई भी पंजा बाहर आते हुए नहीं देखा, और मैं तुम्हारी सारी चालाकी समझ गया हूँ शेर खान, तो तुम मुझसे चालाक मत बनो। शेर खान तो सारा उसका राज खुल गया, उसकी चालाकी fox के सामने खुल गई। और fox इतना इंटेलिजेंट था, उसने जाके सारे एनिमल्स को बता दिया कि तुम मत जाना शेर खान को देखने, शेर खान ने बीमारी का बहाना किया है और वो सारे एनिमल्स का शिकार करता है। और इस तरह शेर खान भूखा रह गया और कोई भी एनिमल्स उसके झांसे में नहीं आया। तो यहाँ हमारी story होती है खत्म।
तो अब आता है हमारा मॉरल टाइम। मॉरल तो मेरे चेरी स्टूडेंट्स बताएंगे कि क्या समझ आया और क्या नहीं, लेकिन जो मुझे समझ में आया है इस story से वो ये है कि आ, चालाकी होना ज़रूरी है, हमें थोड़ा इंटेलिजेंटली काम करना चाहिए, लेकिन इस तरह धोखा दे के नहीं। धोखेबाजी जो है वो गलत बात है, झूठ बोलना गंदी बात है। मेरे cherry kids तो कभी भी ना धोखा देते हैं और और ना ही कभी कोई झूठ बोलेंगे, है ना। तो चलो फिर मिलती हूँ अगले बार नई story के साथ। तब तक के लिए don't forget to subscribe my channel, like my videos, please do like my videos, don't forget it, and follow me on my Instagram and my Facebook. तब तक के लिए bye bye cherry kids, love you.